ओम शांति ओम शांति ओम शांति। 12 अप्रैल 2022 प्रातः मुरली, ओम शांति, बाप दादा मधुबन। आज के ईश्वरीय महावाक्य, बाबा ने मुरली में कहा, मीठे बच्चे, तुम दुख हरता, सुख करता बाप के बच्चे हो। तुम्हें मनसा वाचा कर्मणा किसी को भी दुख नहीं देना है, सबको सुख दो। प्रश्न है, तुम बच्चे मनुष्य से देवता बनते हो, इसलिए तुम्हारी मुख्य धारणा कौन सी होनी चाहिए? धारणा क्या होनी चाहिए? उत्तर में बाबा ने कहा, तुम्हारे मुख से जो भी बोल निकले वह एक एक बोल मनुष्यों को हीरे जैसा बना दें। तुम्हें बहुत मीठा बनना है, सबको सुख देना है, किसी को भी दुख देने का ख्याल ना आए। तुम अभी ऐसे सतयुगी स्वर्ग की दुनिया में जाते हो जहाँ सदा सुख ही सुख है, दुख का नाम निशान नहीं। तो तुम्हें बाप की श्रीमत मिली है बच्चे, बाप समान दुख हरता सुख करता बनो। तुम्हारा धंधा ही है सबको, सबके दुख हर कर सुख देना। गीत है इस पाप की दुनिया से। ओम शांति। बच्चों ने यह गीत सुना। बच्चे जानते हैं कि हम पुरुषार्थ करते हैं ऐसी दुनिया में जाने के लिए जहां एक तो माया नहीं होती और कभी भी मनसा वाचा कर्मणा कोई को कोई भी दुख नहीं देते, इसलिए उनका नाम ही है स्वर्ग, पैराडाइज, बैकुंठ। और बरोबर वहाँ के मालिक लक्ष्मी नारायण का चित्र भी दिखाते हैं। प्रजा का तो चित्र नहीं दिखाएंगे, लक्ष्मी नारायण का चित्र है, जिससे सिद्ध होता है कि उन्हों की राजधानी में ज़रूर ऐसे ही मनुष्य होंगे। भारत में ही यह स्वर्ग के मालिक थे जहाँ दुख का नामो निशान नहीं रहता। मनसा वाचा कर्मणा कोई भी किसको दुख नहीं देते, बाप भी कभी किसको दुख नहीं देते हैं। <clears throat> अब कहते हैं उनका नाम बाला है, दुख हरता सुख करता। वह बैठ तुम बच्चों को पढ़ाते हैं। हमें पढ़ाने वाला स्वयं सत्य पिता सत्य गुरु टीचर जो है वह कौन है? सर्वशक्तिमान, सुख करता दुख हरता, हमें पढ़ाने वाला। इस दुनिया में सभी मनसा वाचा कर्मणा एक दो को दुख देने वाले हैं, वहाँ मनसा वाचा कर्मणा सब सुख देने वाले हैं। परम पिता परमात्मा के सिवाय कोई भी स्वर्ग का मालिक बना नहीं सकता। बरो, बरोबर स्वर्ग था।
यहाँ भी देखो, बाबा कहते हैं ना, वहाँ स्वर्ग था, अब यहाँ भी देखो साइंस से क्या क्या बनाते हैं, क्या बनता रहता है। एरोप्लेन, मोटरें, महल आदि कैसे बन जाते हैं, वहाँ भी साइंस सारी काम में आती है। ऐसे नहीं ज़मीन से कोई बैकुंठ निकल आएगा। जैसे दिखाते हैं द्वारिका समुद्र के नीचे चली गई, जो समुद्र के नीचे जाएगी वह तो गलकर खत्म हो जाएगी। कैसे संभव है कि वो हूबहू वैसे ही नीचे जाकर ऊपर रह जाएगी, है ना। नए सिर सब कुछ बनता है। तो बाप से जबकि हम बादशाही प्राप्त कर रहे हैं तो मनसा वाचा कर्मणा किसके प्रति बुद्धि में दुख देने का ख्याल नहीं आना चाहिए। भल यह है ही माया का राज्य, मनसा तूफान तो आएंगे, बाकी दिल में किसको दुख देने का ख्याल भी नहीं आना चाहिए। ऐसा नहीं कि मुख से उन्हें कुछ अच्छा कह रहे हैं और अंतर मन में उनके प्रति घृणा भाव रखे हुए हैं ना, बदले की भावना रखे हुए। तो बाबा कहते मनसा वाचा और कर्मणा तीनों तरीके से किसी को भी दुख नहीं देना है, किसी के प्रति दुख का ख्याल भी नहीं लाना है। बाबा कहते हैं तूफान आएंगे, है ना, बाकी दिल में किसको दुख देने का ख्याल भी नहीं आना चाहिए। इस समय सब एक दो को दुख ही देते हैं, समझते हैं सुख है, परंतु वह है दुख। बाप से सबको बेमुख करते हैं। यह भक्ति मार्ग भी ड्रामा में है, ड्रामा को कोई भी जानते ही नहीं। वह लोग समझते हैं हम यह शास्त्र आदि सुनाते हैं, यह भी ज्ञान देते हैं। जप तप आदि करने से मनुष्य मुक्ति, जीवन मुक्ति को पा लेंगे। अनेक प्रकार के रास्ते बताते हैं, कहेंगे बहुत समय से भक्ति करते आए हैं तब तो भगवान आया है। हम भी कहते हैं भक्ति का जब अंत होता है तब भगवान को आना होता है। आकर भक्ति का फल देते हैं तो वह सब भक्ति की लाइन में चले जाते हैं। इसको ज्ञान नहीं कहेंगे। शास्त्रों के ज्ञान से सदगति नहीं होती। सृष्टि के आदि मध्य अंत का ज्ञान तो उन्हों को ही, उन्हों को है ही नहीं। बाबा कहते यह तुम जानते हो प्राचीन ज्ञान और योग से भारत स्वर्ग बना था, सो जरूर भगवान ही सिखलाएगा। मनुष्य तो राजयोग सिखला ना सके। भगवान ने जो सहज राजयोग सिखलाया उनका बाद में शास्त्र बनाया है। यहाँ तो भगवान खुद बैठ नॉलेज समझाते हैं। गीता में सिर्फ एक भूल की है, एक अच्छ भूल हुई है जो नाम बदली कर दिया है और समय भी दूसरा लिख दिया है।
समझ गए? एक तो कृष्ण नहीं है गीता का भगवान, निराकार शिव परमात्मा की जगह वो बच्चे का नाम डाल दिया, रचना का नाम डाल दिया, और वह भी कितना ले जा कर के जो सतयुगी प्रिंस है, जो सतो प्रधान आत्मा, उस कृष्ण को उठा करके द्वापर में ले गए, है ना। एक तो बाबा कहते हैं नाम बदली कर दिया, ऊपर से क्या कर दिया, समय भी दूसरा लिख दिया है। तुम जानते हो अभी भगवान हमको ज्ञान और राजयोग सिखला रहे हैं, वह तो खुद यहाँ बैठ सीख रहे हैं जिनका नाम गीता में डाल दिया है। बाबा बाबा कहते हैं बाप और बेटे की फिलॉसफी जो है एक साथ बायोग्राफी एक साथ मिक्स कर दी है, दुनिया मूंझ गई है। अब यदि कृष्ण ही भगवान होता तो पूरा संसार उसे भगवान मानता, हर कोई क्यों नहीं मानता भगवान, है ना। भगवान तो एक होना चाहिए, है ना। गॉड फादर जिसे कहते हैं तो गॉड फादर सबका एक है, हम सब एक की संतान है। बाबा कहते हैं राजयोग हमें कौन सिखला रहा है? भगवान। सृष्टि के आदि मध्य अंत का ज्ञान और कोई शास्त्र में नहीं है। कल्प की आयु भी लंबी चौड़ी कर दी है, मनुष्य तो वही शास्त्र पढ़ते रहते हैं। बाप ने समझाया है यह सृष्टि रूपी झाड़ है, झाड़ में पहले थोड़े पत्ते फिर बाद में बढ़ते जाते हैं, पहले तना फिर दो पत्ते फिर थोड़ा और निकलते फिर थोड़े और, तो ऐसे सबसे पहले निकले हैं ना। जो बाबा ने कहा है दो पत्ते पे जैसे कम वो दिखा दिया है कि ब्रह्मा की नाभि से कृष्ण का जन्म हुआ, तो ऐसा नहीं बाबा कहते हैं वो तो सतयुगी दुनिया में कोई कैसे ब्रह्मा की नाभि से निकल सकता है ना। <clears throat> लेकिन यहाँ तो स्थापना का कार्य चल रहा है। बाबा कहते हैं सतयुगी झाड़ तो बहुत छोटा होता है, झाड़ में पहले पत्ते फिर बढ़ते जाते हैं, भिन्न भिन्न धर्म के पत्ते दिखाए जाते हैं। तो अभी तो देखो पूरी जो है प्रचार ही हो गया, पूरा विस्तार में पूरा झाड़ बढ़ा बढ़ गया है ना। अभी थोड़ा और बाबा कह रहे थे बाकी है, तो बाबा कहते बाद में फिर पत्ते आदि धर्मों के दिखाए गए हैं। वास्तव में यह जो भी वेद शास्त्र हैं वह सब भगवत गीता के पत्ते हैं, भगवत गीता के पत्ते हैं। का, काका चाचा मामा ताया, तो उनसे तो किसी भी तरीके का वर्षा नहीं मिलता। क्या बाप से मिलेगा वर्षा या फिर काका चाचा मामा से मिलेगा, है ना। बाबा कहते वह सब जो है ना बाद में निकले हैं, जो गीता के पत्ते हैं, अर्थात उनसे निकले हुए सब शास्त्र हैं। तुम देखते हो बरोबर नए झाड़ की स्थापना होती है, तूफान आदि में कोई तो झट मुरझा जाते हैं, गिर पड़ते हैं। तुम जानते हो अभी हमारे दैवी झाड़ का फाउंडेशन लग रहा है, कलम तो यहीं लगाना है ना कि उधर जाके लगेगा, यहीं लगेगा।
और जो धर्म स्थापक हैं वह यह नहीं जानते कि हम क्रिश्चियन धर्म का अथवा फलाने धर्म का फाउंडेशन लगाते हैं। पीछे समझ में आता है कि फलाने ने यह फाउंडेशन लगाया। यहाँ तो कांटों को फूल बनाना होता है। तुम जानते हो हमको तो देवता बनना है, सबको सुख देना है, किसको दुख देने का ख्याल भी नहीं आना चाहिए। एक एक अक्षर मुख से ऐसा निकले जो मनुष्य को हीरे जैसा बना दे। बाप भी हमको ज्ञान सुनाते हैं जिसको धारण करते करते हम हीरे जैसा बन जाते हैं। वास्तव में टीचर किसको दुख क्यों देवे? वह तो पढ़ाते हैं, हाँ समझाया जाता है। अगर अच्छी रीति नहीं पढ़ोगे, नहीं पढ़ेंगे तो 21 जन्म के लिए घाटा पड़ जाएगा। 21 जन्मों के लिए अब ही पुरुषार्थ करना है। बाप मिला है जिसको ही भक्ति मार्ग में याद करते थे, हे भगवान, साधु संत आदि सब याद करते हैं। भगवान तो एक है, परंतु वह कौन है यह नहीं जानते। श्री कृष्ण तो सतयुग में प्रिंस था, उनको तो ऐसे कोई नहीं कहेंगे कि वह सर्व का दुख हरता सुख करता है। वही श्री कृष्ण की आत्मा जो सुख में थी अब दुख में है। भगवान ने ऐसे ऐसे, भगवान के लिए ऐसे नहीं कहेंगे ना, वह तो दुख सुख से न्यारा है, जन्म मरण से न्यारा है, उनको मनुष्य का तन है नहीं। बाप जो स्थापना करते हैं वहाँ सुख ही सुख है, तब गाया जाता है दुख हरता सुख करता, दुख हर के सुख करते। हाँ, तुम जानते हो हम रावण के राज्य में आधा कल्प दुखी थे, अल्पकाल का सुख रहता है, बाकी दुख ही दुख है। जिसको सन्यासी लोग कागविष्ट समान सुख कहते हैं, क्योंकि विकार से पैदा होते हैं ना। लेकिन कोई पवित्र प्रवृत्ति मार्ग भी होगा जहाँ कोई भी विकार नहीं होगा, बरोबर वह सतयुग में था। उसका नाम ही है स्वर्ग, वह है पवित्र मार्ग स्वर्ग। फिर पतित बनते हैं तो उनको कहा जाता है नरक भ्रष्टाचारी मार्ग। यह दुख सुख का खेल है और यह खेल बना हुआ है। मनुष्यों को अभी अभी सुख, अभी अभी दुख, उनको यह मालूम ही नहीं कि स्वर्ग में सदा सुख होता है, दुख का नाम निशान भी नहीं रहता यहाँ, फिर सुख का नाम निशान भी नहीं है। विकार में जाना है, यह तो दुख ही है। तब तो सन्यासी भी सन्यास करते हैं, परंतु वह है निवृत्ति मार्ग। सतयुग में प्रवृत्ति मार्ग था, वह था शिवालय। देवी देवताएं, लक्ष्मी नारायण आदि के जड़ चित्र मंदिरों में भी कैसे ताज व तख्त से सजे हुए हैं। भारत ही है जिसमें राजा रानी देवी संप्रदाय थे और कोई धर्म में ऐसे नहीं है। भल।
राजाएँ तो हुए हैं परंतु डबल ताज नहीं है। सतयुग में शुरू से ही राजाई चलती है। आदि सनातन डबल से ताज देवी देवता धर्म था, वह धर्म कैसे स्थापन हुआ, यह सब बातें तुम बच्चे ही जानते हो। शिव बाबा की मत से तुम दुख हरता सुख करता बनते हो। तुम्हारा धंधा ही यह है, सबका दुख हर कर सुख देना। अगर तुम भी किसको दुख देंगे तो कह, कौन कहेगा कि यह दुख हरता सुख करता की संतान है। पहले मनसा में ख्यालात आते हैं, फिर एक्ट में आते हैं। तुम बच्चों को तो अति मीठा बनना है। भगवान पढ़ाते हैं तो जब तक चलन तुम्हारा दैवी नहीं होगी तो मनुष्य तुम पर विश्वास कैसे करेंगे, है ना। गीता में भी लिखा है, भगवान उवाच मैं तुमको नर से नारायण बनाता हूँ। भगवान जरूर संगम पर होगा। भगवान उवाच मैं तुमको राजयोग सिखाता हूँ, तो जरूर पुरानी दुनिया का विनाश भी हुआ होगा। यह काम कोई कृष्ण का नहीं है। त्रिमूर्ति दिखाते हैं परंतु शिव बाबा को उड़ा दिया है। फिर कहते हैं ब्रह्मा को तो तीन मुख होते हैं और बूढ़ा दिखाया है ब्रह्मा को। यह एक मुख वाला ब्रह्मा कहाँ से आया? अब मनुष्य को तीन मुख कैसे होंगे? हम्म? भला तीन मुख वाला कोई हो सकता है क्या? तो बाप कहते हैं तुम मेरे समझू सयाने बच्चे हो, तुम ही विश्व पर राज्य करते थे, अब बाबा तुमको देही अभिमानी बना रहे हैं। अब अपने को आत्मा समझो। मुक्तिधाम में सबको अशरीरी बनाए भेज देते हैं। यहाँ आकर तुमने यह शरीर धारण किया है। शरीर धारण करते करते तुमको देह अभिमान पक्का हो गया है, है ना। द्वापर से तिरसठ जन्म हमने यही शरीर को भा अपना समझा और इस शरीर के बोझ को लेकर के चलते आए, तो इसका अभिमान हो गया ना, तो ये देह का अभिमान पक्का हो गया, अहम में आ गए, है ना, मैंपन में है। तो सब चाहते हैं कि इस लौकिक नाम को, इस लौकिक मान सम्मान मिले, है ना, धन दौलत मिले, सब कुछ मिले। किसके लिए वो चाहता है? शरीर के लिए चाहता है ना। मन तो सिर्फ सुख शांति प्रेम आनंद चाहती है, क्योंकि आत्मा का अलग है स्वरूप। आत्मा चाहती ही है सिर्फ प्रेम सुख शांति, है ना, और शरीर चाहता है भौतिक सुख सुविधाएं। तो वो तो सिर्फ परमात्मा आकर के दे आत्मा को शांति सुख, है ना, और हम उनके बच्चे तो हम फिर उसका डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। हम भी वैसा ही बनते हैं, हम भी बाबा के निमित्त बच्चे चुने हुए हैं, हम भी बाबा जैसा बनाते हैं, है ना। तो इस तरह से बाप समान बनाने का बाबा ने रूहानी सेना तैयार की है। तो बाबा कहते हैं देह अभिमान अब पक्का हो गया है, अभी तुम अपने को आत्मा समझो। मुझ आत्मा ने चौरासी जन्मों का पाठ बजाया है, है ना। स्वदर्शन चक्र फिराना है कि कैसे आत्मा एक शरीर छोड़ दूसरा तन लेती है, है ना। कैसे अब ये पतित दुनिया में यह अंतिम जन्म है और कैसे हम ब्राह्मण सो फरिश्ता फरिश्ता सो फिर आदि में ड्रामा में आएंगे देवता बन करके, है ना। तो यह सब जो चक्र है, कैसे पूजे थे, कैसे पुजारी बने, कैसे फिर हम नीचे उतरते आए, है ना। सीढ़ी सोलह से चौदह कला कैसे आए, फिर हम कैसे द्वापर में आए, कैसे कलयुग अब चल रहा है, आयरन एज, चार एज भी बताई, गोल्डन और सिल्वर, कॉपर और आयरन एज, अभी आयरन एज है। तो यही सब तो चक्र है, है ना। आदि मध्य अंत का कैसे आठ बारह इक्कीस बयालीस जन्म चलते हैं और ये संगम छोटा सा युग है, बहुत इजी है, बस इससे बुद्धि से घुमाना है, ऐसे नहीं है कि रटना नहीं है, है ना। बाबा कहते हैं अपना जो पार्ट बचाया है अभी यह अंतिम जन्म है, ऐसे ऐसे अपने साथ बात करो। बाप कहते हैं अभी तुम देही अभिमानी बनो, वापस लौटना है, सांझ हो गई है, सबको अब घर वापस चलना है, फिर तुम स्वर्ग में आएंगे। अब सांझ हो गई, एकदम भयंकर अंधेरा होके अब ख़त्म होने वाला है, अब सोझरे में जाना है ना। तो बाबा कहते अब सबको वापस चलना है, इसलिए अब तुम स्वर्ग में वापस आएंगे फिर से ड्रामा के लिए आदि से। तो अभी तुम मेरे द्वारा स्वर्ग की बादशाही लेने की मेहनत कर रहे हो। बाप को तुम भूल जाते हो तो खुशी का पारा नहीं चढ़ता है। शास्त्रों में कितनी भारी भूल कर दी है, शिव बाबा को ही उड़ा दिया है। पूजा करते भी कह देते हैं नाम रूप से न्यारा है। अरे तब पूजा किसकी करते हो, याद किसको करते हो? कहते भी हो आत्मा भ्रकुटी के बीच में रहती है, परंतु आत्मा किसकी संतान है, कहाँ से आती है, हुँ? क्या करती है आके? तो बाबा यह सब समझाते हैं, यह नहीं जानते। बाबा कहते कि किसकी संतान है, मैं आत्मा भ्रकुटी के बीच में रह इस शरीर द्वारा पाठ बजाता हूँ, इस पुतले को नचाता हूँ। कठपुतलियों का डांस होता है ना, वह दूसरे आदमी बैठ डांस कराते हैं। पहले पहले तो देही अभिमानी बनना है और बाप जो कुछ समझाते हैं उसको धारण करना है। प्रदर्शनी में पहले पहले तो बाप का परिचय समझाना है कि यह सबका बाबा है।
वह निराकार, दूसरा साकार प्रजापिता, दो बाबाएँ हैं। तुम जानते हो लौकिक बाप भी है, पारलौकिक बाप भी है। वह हद का है और वह बेहद का है। बाबा कहते हैं संगम पर तीन, एक शरीर रूपी पिता, एक अलौकिक और एक पारलौकिक। फिर सतयुग में एक पिता, फिर भगवान को तो भूल जाते हैं, पारलौकिक बाप याद नहीं रहता है, है ना? तो इसीलिए फिर एक ही रहता है, क्योंकि वहाँ कोई भी पारलौकिक पिता को सुख में सिमरन या सुख में याद नहीं करता। बाबा कहते हैं दो बाबाएं हैं, तुम जानते हो लौकिक बाप भी है, पारलौकिक बाप भी है, वह हद का और वह बेहद का। अब नई रचना रच रहे हैं, हम वर्षा शिव बाबा से लेते हैं। ऐसी ऐसी बातें अपने साथ करके पक्का कर देना है, देही अभिमानी बनना है। हम शिव बाबा के पास पढ़ने जाते हैं। परमपिता परमात्मा निराकार है, साकार है प्रजापिता ब्रह्मा। तुम हो प्रजापिता ब्रह्मा के मुखवंशावली ब्राह्मण, तुमको ब्रह्मा ने अडॉप्ट किया है, तुम हो गए नई रचना ब्राह्मण। वह है पुराने जिस्मानी ब्राह्मण, वह जिस्मानी यात्रा कराते हैं और तुम रूहानी यात्रा कराते हो। तुम बच्चे अभी श्रेष्ठ बन रहे हो, यह है ही ईश्वरीय मिशन, भ्रष्टाचारी से श्रेष्ठाचारी बनने की। मनुष्य तो बना ना सके। वास्तव में सच्ची सच्ची सदाचार समिति तुम्हारी है। तुम्हारा लीडर देखो कौन है। बाप कहते हैं मैं फिर से राजयोग सिखलाने आया हूँ, कोई पहली बार नहीं। यह वही संगम युग है। अभी मनुष्य से देवता बनाता हूँ। तुम जानते हो हम शूद्र से अभी ब्राह्मण बन रहे हैं। ब्राह्मणों की है चोटी, ब्रह्मा भी चोटी है। ब्रह्मा में जो प्रवेश करते हैं उनको इन आंखों से देख नहीं सकते, निराकार परमात्मा को देख नहीं सकते। समझ जा, समझा जाता है। जैसे आत्मा को नहीं देखा जाता, समझा समझा जाता है, ऐसे ही परमात्मा को उस तीसरे नेत्र से, उस समझ के तीसरे नेत्र से परमात्मा को समझा जाता है, तो देखा नहीं जा सकता, लेकिन इनमें प्रवेश करते हैं। ठीक वैसे ही जैसे एक प्रेत आत्मा एक भी का कोई भी कमजोर शरीर को धारण कर लेती है, लेकिन ये परम पिता परमात्मा प्योर आत्मा, एवर प्योर, परे ते परे रहने वाली इस तन को धारण कर फिर हमें यह ज्ञान देते हैं ना। बाबा कहते इसमें प्रवेश करते हैं, लेकिन स्थूल नेत्रों से नहीं देख सकते, बाकी तो सबको देखते हैं, बुद्धि से जानते हैं। निराकार बाप हमको पढ़ाते हैं। ब्रह्मा को तो ब्राह्मण यहाँ चाहिए, सूक्ष्म वतन में हो ना सके। एडॉप्ट करते हैं, व्यक्त ब्रह्मा सो अव्यक्त बनता है। यह बड़ी समझने की बात है। पहले पहले लक्ष्य को समझकर समझ लिया, फिर भल कहाँ भी बैठ पड़ सकते हैं। बाबा ने कहा भी सात रोज की भट्टी में पक जाओ, फिर जहाँ चाहो कहीं भी रहो ना। मुरली रोजाना सुननी पड़े। एक दिन भी मैं सोने से बड़ा घाटा पड़ जाता है। क्या पता कौन सी बाबा ने आपके प्रश्न का उसमें उत्तर दे दिया, ना जाने कौन सी नई बात बता दी, है ना। इसलिए बाबा कहते हैं रोज सुननी पड़े, एक दिन भी मिस नहीं, नहीं तो घाटा हो जाएगा, क्योंकि पॉइंट्स बड़ी गुहा हीरे रत्न निकलते हैं ना। तो कोई फर्स्ट क्लास रत्न निकला हो और मिस कर दिया तो घाटा पड़ जाए। बाबा कहते इस तरह से घाटा खुद को ना डालें। रेगुलर स्टूडेंट बड़े एक्यूरेट होते हैं, अच्छी रीति पुरुषार्थ नहीं करेंगे तो ऊंच पद पा नहीं सकेंगे। यह तो बहुत ऊंची पढ़ाई है। सरस्वती को बेंचों और कृष्ण को मुरली दी है। बेंचों और मुरली दी है ना कृष्ण को, वास्तव में कृष्ण को भूल से दे दी है। है तो ब्रह्मा, तुम जानते हो यह शिव बाबा का मुख है, कृष्ण का और सरस्वती का तो कोई भी कनेक्शन नहीं है। सारी मूंझ कर दी है, कंफ्यूज कर दिया है। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलाधे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप के रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों के रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार और गुड मॉर्निंग। शुक्रिया बाबा, मीठे बाबा, प्यारे बाबा, सबका साथी सबका सहारा, मेरा बाबा मेरा बाबा। धारणा के लिए मुख्य सार पहला, बाबा ने बच्चों से कहा मैं आत्मा इस शरीर पुतले को नचा रही हूँ, मैं इससे अलग हूँ। ऐसा अभ्यास करते करते देही अभिमानी बनना है। दूसरा, मुरली कभी मिस नहीं करनी है, रेगुलर बन पढ़ना है, बनना है। पढ़ने के लिए पढ़ाई में बहुत बहुत एक्यूरेट रहना है। को पढ़ाई कोई भी हो लेकिन बहुत शौक से पढ़नी है, है ना। स्पिरिचुअल नॉलेज, कोई भी पढ़ाई हो लेकिन बहुत पढ़ाई में शौक रहना है। खुद ऐसा कि एक दिन मुरली मिस कर दी तो क्या कमी रह गई, क्या कमी रह गई। जो बच्चे बाबा के रेगुलर बच्चे होते हैं उनको तो ऐसा लगता है कि एक टाइम भोजन ना दो, लेकिन मुरली के लिए इतना परेशान हो जाते हैं ना। तो ऐसे भी बच्चे हैं, ऐसे ही रहना। आज का वरदान बाबा ने दिया, माया और प्रकृति की हलचल से सदा सेफ रहने वाले दिलाराम से दिल तख्त नशीन भव। बाबा के दिलाराम बाप के दिल पर चढ़ने के लिए क्या करना है, दिल से याद करना है ना। तो सदा सेफ रहने वाले दिलाराम के दिल तख्त नशीन भव। सदा सेफ रहने का स्थान दिलाराम बाप का दिल तख्त है। सदा इसी स्मृति में रहो कि हमारा ही यह श्रेष्ठ भाग्य है जो भगवान के दिल तख्त नशीन बन गए। जो परमात्मा दिल में समाया हुआ अथवा दिल तख्त नशीन है, वह सदा सेफ है। माया व प्रकृति के तूफान उसे हिला नहीं सकते। ऐसे अचल रहने वालों का यादगार अचल घर है, चंचल घर नहीं। इसलिए स्मृति रहे कि हम अनेक बार अचल बने हैं, हम्म, कोई फर्स्ट टाइम नहीं, और अभी भी अचल हैं। स्लोगन, ज्ञान स्वरूप प्रेम स्वरूप बनना ही शिक्षाओं को स्वरूप में लाना। ज्ञान स्वरूप प्रेम स्वरूप बनना ही शिक्षाओं को स्वरूप में लाना है। अच्छा, ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति। शुक्रिया बाप दादा, शुक्रिया बाबा के सभी बच्चों को, और बाबा का कोटि कोटि धन्यवाद कि बाबा ने हम सब आत्माओं को चुना। ओम शांति।